नमस्कार, मैं रितेश कुमार आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो जैसे कि हमने पिछले वीडियो में आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को बताया था कि जो पोषाहार वितरण की तिथि दी गई थी पोषाहार वितरण करने हेतु, तो वो लास्ट डेट छः ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक आंगनबाड़ी बहनों को पोषाहार वितरण कर देना था। लेकिन इस बार आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पता है कि जो ये त्योहारों का सीज़न चल रहा है उसमें आंगनबाड़ी बहनें पोषाहार वितरण नहीं कर पाई हैं। उनके लिए एक नया निर्देश जारी किया गया है, जैसे कि इस डेट को बढ़ाते हुए एक नया डेट रखा गया है। साथ ही साथ जो टोकन अप्राप्त वाले लाभार्थी हैं उनके लिए भी फाइनल लिस्ट जारी हो चुका है कि अब आपको पोषाहार वितरण कर देना है जो भी अप्राप्त टोकन वाले लाभार्थी हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको वही सारी जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। और उससे पहले आप सभी आंगनबाड़ी बहनों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और जो भी नए व्यूअर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले टाइम में उनको आंगनबाड़ी से जुड़ी नई जानकारी मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो देखिए, जैसे कि icds विभाग की तरफ से ये लेटर आया हुआ है जिसका डेट दिया गया है पाँच ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, यानी कि अभी अभी इस लेटर को भेजा गया है। संचिका संख्या है संतावन सड़सठ। प्रेषक में अनुश्रवण पदाधिकारी icds निदेशालय की तरफ से इस लेटर को भेजा गया है। सेवा में सभी डीपीओ एवं सभी सीडीपीओ को ये लेटर भेजा गया है, यानी पूरे बिहार में ये सामान्य रूप से लागू होंगे। तो आइए जानते हैं नीचे कि इस लेटर का जो मुख्य विषय दिया गया है वो क्या है। जैसे कि हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि जो लास्ट डेट रखा गया था छः ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, उसको बढ़ाते हुए इस डेट को विस्तारित किया गया है। जैसे कि इसमें इस लेटर में आप विषय देख पाएंगे, आंगनवाड़ी केंद्रों पर माह अगस्त 2021 का पोषाहार प्राप्ति हेतु टोकन प्रणाली की तिथि विस्तारित करने के संबंध में। नीचे आपको बताऊंगा कि वो डेट कब तक रखा गया है जिसमें आंगनबाड़ी सेविकाओं को पोषाहार वितरण कर देना है। उससे पहले इस वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए, इसके संबंध में निदेशालय से दो बार लेटर जारी किया गया था, इकतीस October और दूसरा जो डेट रखा गया था छः नवंबर 2021, और उसी डेट को बढ़ाते हुए यहाँ पे एक नया डेट रखा गया है जिसके बारे में आ, आपको आगे जानकारी देने वाला हूँ।
महाशय, उपर्युक्त विषय एवं प्रासंगिक पत्र के द्वारा राज्य के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषाहार का वितरण टोकन प्रणाली के माध्यम से किया जा रहा है। उक्त पत्रों के द्वारा माह अक्टूबर 2021 का पोषाहार टोकन या कूपन प्रणाली के माध्यम से दिनांक यहाँ पे देख सकते हैं छः ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक निर्बाध रूप से समयबद्ध ही करने का निर्देशित किया गया था, परंतु निर्देशानुसार टोकन या कूपन प्रणाली की प्रगति अत्यंत धीमी रहने के कारण इसे देखिए दिनांक नौ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक अवधि विस्तारित करते हुए शेष बिना टोकन या कूपन अप्राप्त वाले लाभार्थियों का माह अक्टूबर 2021 का पोषाहार वितरण पूर्ण किया जाए। यानी कि इस लेटर में आप लोग साफ साफ देख सकते हैं कि जो बिना टोकन या कूपन प्राप्त वाले लाभार्थी हैं उनको भी पोषाहार वितरण कर देना है। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जो बिना टोकन या कूपन वाले लाभार्थी हैं, एक नया पत्र जारी होगा, तो वही पत्र जारी हुआ है। यानी कि बिना टोकन प्राप्त वाले लाभार्थियों को भी अब नौ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से पहले पोषाहार वितरण कर देना है। साथ ही पोषाहार वितरण प्रतिवेदन संलग्न प्रपत्र में दिनांक सत्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक निदेशालय को उपलब्ध कराया जाए। और पोषाहार वितरण का जो प्रतिवेदन है वो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को सत्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक अपने ऑफिस में जमा करा देना है। ससमय प्रतिवेदन निदेशालय को अप्राप्त रहने के कारण निदेशक महोदय द्वारा गंभीरता से लिया जा रहा है। अतः सभी महिला पर्यवेक्षिकाओं एवं आंगनबाड़ी सेविकाओं को निर्देशित किया जाए कि माह अक्टूबर 2021 का शत प्रतिशत पोषाहार निर्बाध रूप से वितरण करना सुनिश्चित किया जाए। यानी कि जितने भी लाभार्थी हैं उनका हंड्रेड परसेंट आपको नौ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक पोषाहार वितरण कर देना है। तो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को आज का ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।